अनाधिकाल से अनंतकाल तर न मिटने वाला लखनिया पहाडी जहरना जहां का एक एक पत्थर अपनी एक भिशेस्ता लिए बैठा है इस जहरने का नाम इसमरण मात्र से दिल खुस हो जाता है नमस्कार दोस्तो मैं आपका दोस्त अजे एक बार फिर आपके सामने उपस्तित हूँ तो दोस्तो आज हम बात करेंगे लखनिया पहाडी जहरने के बारे में लखनिया दरी एक ऐसा दरी है जिसके पास जाना आत्यंत खतरनाक वह रहस्म है दोस्तो आपसे पास जाज़ एक बारे में वह रहस्म है दोस्तों आप से एक निवेदन है कि आप इस वीडियो को पूरा पूरा जरूर देखें क्योंकि साथियों इस वीडियो को हमें बनाने में साथ घंटा टाइम लगा है और आप के लिए एक वीडियो बहुत ही खास होने वाला है तो देर न करते हुए आपको ले चलते हैं जहरने के पास क्योंकि स्चर्ण है टुब्यास के लिए खास क्यांन प्सक्राइब करते हैं लखनिया दरी चुनार से 25 किलो मीटर दूर पहाडों में बसा या जहरना अपनी इतिहासिक क्लाकिर्तियों के लिए अत्यांत प्रसिद्ध है यहां का नजारा देखते ही बनता है पहाडों के बीच से गिरता हुआ जहरना पर्याटकों को अपनी और आकर्सिद करता है लखनिया दरी का जो पहाड आप देख पा रहे हैं पहाडों के बीच बने गुफाओं और उनमें की गई प्राचीन काल की चित्रकारी के लिए भी ए दरी पर्सिद्ध है लखनिया दरी में आपको अनेव प्रकार के पहाड़ देखने को मिलेगा अगर आप लखनिया दरी घूमना चाहते हैं तो सावन के महीने में जुलाई वब अगस्त में सबसे उत्तम समय है लेकिन सावधान लखनिया जरना बहुत ही खतननाग दरी है इस जरने में अचानक से जरने का बहाव बहुत तेज हो जाता है और जरने के पास जो लोग नहाने के लिए जाते हैं वो लोग मौत का सिखार हो जाते हैं लखनिया दरी अगर आप जाते हैं तो बहुत सावधाने पुरुवग रहिए इस जरने में नहाने की कोशिस न करें लखनिया दरी जैसा कोई दरी भी नहीं है यह दरी मिर्चापुर्चिले का सबसे बड़ा दरी है अगर आप इस वाटरफाल में घूमना चाहते हैं तो एक बार चरूर आएं आप ठाइब में आपके नहीं है पीछे जरा कुमादा पीछे जरा कुमादा जा हो कर दो भाफर मेर से आपर और तो दोस्तो आपको यह लखनिया पहाडी वाटरफाल कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताएं तो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जै हिंद जै भारत आपको बताएं